Bhabna Mukh के और एक समाधान एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। हम लोग ये नहीं बोलने जा रहे हैं कि चौदह जो जर्नलिस्ट को बैन किया गया है, इंडिया फोरम ने जो किया है, वो प्रोग्राम में वो लोग नहीं जाएंगे, बट वो चैनल में वो लोग ज़रूर जाएंगे। बल्कि ये बोलने के लिए आए हैं, हम लोग जो यूट्यूब चैनल्स लोग को देखते हैं, खुद का भी और दूसरों का भी, वो चैनल सब्सक्राइब कीजिए और हम कोशिश कर रहे हैं जितना जन को हम सुनते हैं सभी का फ़ोटो आपको दिखा सकें। ये तो गया पहला चैप्टर समाधान का, कि आप इनको नहीं सुनिएगा तो किसको सुनिएगा, ये भी काम एक जर्नलिस्ट का है, ताकि आप ये समझ पाएँ हमारे देश में ऐसे काफ़ी सारे वॉइसेस हैं जो देश हित में बात कर रहे हैं, सिर्फ गवर्नमेंट के अगेंस्ट में नहीं, आपके लिए भी ये लोग वक्तव्य रखते हैं। सेकेंड थिंग है, कोई भी जर्नलिस्ट को समझने के पहले दो चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है, एक है टेररिस्ट और एक है जर्नलिस्ट, दोनों समान ही हैं। सोचिए, एक टेररिस्ट ट्रेनिंग लेता है, seventy percent of the terrorist ये ट्रेनिंग लेता है, उसके घर में पैसा नहीं होने के कारण जो उसको पैसा देता है उसको लगता है एक उम्र के बाद हमको नौकरी तो मिलेगा नहीं, तो चलो मर ही जाते हैं ट्रेनिंग लेकर, क्योंकि पैसा तो मिलेगा, कुछ दिन खाने को तो मिलेगा। तो वो ट्रेनिंग लेता है, वो मैक्सिमम चार आदमी, दस आदमी, बीस आदमी, चालीस आदमी को मार पाता है, उसके बाद वो खुद भी मर जाता है। अगर आप <clears throat> हमारे देश का डाटा निकाल के देखिए, बाहर से जो लोग आते हैं वो लोग इतना आदमी को ही मार पाते हैं। आपको कसब का अगर ध्यान हो तो कितना आदमी को मार पाया था, बट क्वेश्चन ये था कि सब इंटेलिजेंस फेल होने के कारण वो लोग आ, समुद्र के माध्यम से बॉम्बे घुस पाए थे। अब सोचिए, एक जर्नलिस्ट कौन है? एक जर्नलिस्ट जो एलआईसी पॉलिसी नहीं है। अब ये जर्नलिस्ट का एलआईसी पॉलिसी का बात हम नहीं कर रहे हैं, सामाजिक एलआईसी पॉलिसी क्या होता है? एक जर्नलिस्ट जो हिंदू मुस्लिम को मिलाएगा। आज पचहत्तर साल में हमारे देश के कोई भी जर्नलिस्ट हिंदू मुस्लिम को मिलाने का, जैन सिख लोग को मिलाने का, बंगाली ओरिया को मिलाने का, मणिपुर कन्याकुमारी को मिलाने का काम ही नहीं किया। आज सोचिए, कोई भी चैनल में सारे जहां से अच्छा बोलने वाले लोग, गाना गाने वाले लोग स्टेज में आकर, चैनल में आकर ये वक्तव्य रख रहे हैं, कैसे उन्होंने देश को एक करने का काम कर रहे हैं। ये मैंने उन्होंने क्या काम किया? नहीं, हमारे देश के कोई भी चैनल ही दिखाना ही नहीं चाहता है। अच्छे चैनल जो लोग भी हैं, बैन करने वाले चैनल्स नहीं, अच्छे चैनल जो लोग हैं वो लोग भी नहीं दिखा पाते हैं। बट वो लोग 2014 में ये मीटिंग करके छाप भी देते हैं <clears throat> कि 45 newspapers unite to bring readers upliftment and solution based news. तो वो लोग 45 न्यूज़पेपर्स ही आज एक नहीं हो पाए तो हमारा देश क्या एक होगा? जर्नलिस्ट लोग का काम सिर्फ ये रह गया है रिपोर्टिंग करना। रिपोर्टिंग क्या है? जो रास्ते में कुत्ता भौंक रहा है, अब रास्ते में कुत्ता जैसे नहीं भौंके उसको रोकने का काम एक जर्नलिस्ट का था, बट हमारे देश में journalism में ये सिखाया ही नहीं गया, सिर्फ ये सिखाया गया कि टीआरपी हाई करने के लिए काम कर रहे हो, तो हम लोग अन टीआरपी का काम कर रहे हैं, टीआरपी नहीं चाहिए। जो देश हित में आप काम कर पाएंगे, जो देश हित में हम काम कर पाएंगे, उसी के लिए हम लोग स्टैंड के ऊपर मोबाइल रख के रिकॉर्डिंग करते हैं। अब आ गया जादवपुर का रैगिंग, तो हमने काफ़ी सारे लोगों को पूछा जो रैगिंग का उल्टा शब्द क्या है, विपरीत शब्द क्या है। तो कल ट्रेन में हमको ध्यान आया रैगिंग का उल्टा शब्द है गुडिंग। गुड का गुड और आईएनजी अगर जोक कर दें तो गुडिंग। ये गुडिंग क्या होता है? रैगिंग होता है जो किसी का सर्वनाश करने के लिए, उसको नीचा दिखाने के लिए उसके ऊपर जुल्म करे। शब्द का जुलूम होता है, कपड़ा उतारने का जुलूम होता है, सेक्स का जुलूम होता है, स्मोकिंग का जुलूम होता है, हीरोइन खिलाने का जुलूम होता है, पैदल चलवाने का जुलूम होता है, लड़के को लड़की सजाने का जुलूम होता है, लड़की को लड़का सजाने का जुलूम होता है। तो अगर ये लोग ख़राब आदमी लोग इतना अच्छा अच्छा काम, बड़ा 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 काम करते हैं, जो न्यूज़पेपर में रिपोर्टिंग होता है वही जर्नलिस्ट लोग का काम होता है रिपोर्टिंग। अगर गुडिंग आ जाए तो हमारे देश के जो अच्छे अच्छे स्टूडेंट हैं वो लोग अच्छा अच्छा काम करेंगे। जैसे जादवपुर यूनिवर्सिटी में हर स्टूडेंट न्यूज़पेपर खाता बुक्स या मंथली एक जमा करेगा पैसा, उसको उठाकर उन लोग सोलर खरीद कर उसके आसपास में जितना बस्ती बाड़ी है उनको सोलराइज करेगा। अगर जादवपुर करेगा तो कैलकाटा यूनिवर्सिटी के कुछ छात्र का कॉलेजेस करेंगे तो श्रीरामपुर कॉलेज करेगा, हरिपाल करेगा, दिल्ली का आईआईटी करेगा, खड़गपुर का आईआईटी करेगा, वाराणसी का आईआईटी करेगा, और हमारे देश के स्टूडेंट्स देश का भविष्य लिखेंगे। ये होगा गुडिंग। मैंने जो एक लाख रुपया उठाया, सपोज कीजिए कॉलेज ने पचास हज़ार इन्वेस्ट कर दिया, बस्ती बाड़ी को सोलर बना दिया, उसका पेपर बनाने का कोशिश में हेल्प किया, किसी लॉयर ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम कर कर फिफ्टी परसेंट पैसा जमा कर रखा अपने कॉलेज में, हर महीना फिफ्टी परसेंट जो जमेगा ईयर एंड में किसी कॉरपोरेट कॉरपोरेट के साथ एग्रीमेंट करके उन्होंने ठीक किया, अब किस साल ये इंडस्ट्री खुलेगा, इतना नौकरी मिलेगा, ये पैसा आपको वापस नहीं करना है, आपको शेयर सर्टिफिकेट देना है और ईयर एंड में डिविडेंड देना है। फिर five percent C S R fund आप इस जॉइंट कॉलेज फंड में ट्रांसफ़र कीजिएगा ताकि कॉलेज स्टूडेंट देश का भविष्य लिख सके, देश हित में काम कर सके। ये काम था एक जर्नलिस्ट का, एक ये काम था एक चैनल का। बट हमारे देश में दुर्भाग्य है कि हम लोग का देश का चैनल भी दुर्भाग्य ही लिख रहा है। इतना मंदिर, इतना मस्जिद, इतने प्यारे प्यारे डायलॉग, इतने सारे मुनि ऋषि को देखकर भी हमारा देश का एक भी चैनल इतना अच्छा काम नहीं कर पाया ताकि वो ये प्रमोट कर सके देश का हारमोनी। गुडिंग, रैगिंग के जगह में गुडिंग। आज हमारे देश में 2016 में बोला गया था डिमोनिटाइजेशन के बाद जो ब्लैक मनी बंद हो जाएगा, terrorism बंद हो जाएगा। इसलिए abhisar sharma का ये डायलॉग सुनिए, तब आपको समझ में आएगा terrorism बंद नहीं हुआ, terrorism चल रहा है।
अगले दिन ये देखिए रोड शो उन्होंने मध्य प्रदेश में किया।
हमारे तीन सैनिक शहीद हो गए दोस्तों। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से एक बयान नहीं आया। यह आदमी जो राष्ट्रवाद की दुहाई देता है अपने शोज में, क्या इसने प्रधानमंत्री से सवाल किया था? वो भूल जाइए दोस्तों, मैं आपके सामने बतलाता हूं। आपके स्क्रीन पर देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, इतनी बड़ी बात हो गई, एक ट्वीट नहीं किया दोस्तों। देखिए, ये देखिए, हिंदी दिवस की बात इन्होंने की है, हम सबको मिलकर भारत की सीमाओं की बात वो कर रहे हैं, बीआरओ की बात वो कर रहे हैं। हम्म, आप देख रहे हैं राजनाथ सिंह ने एक भी बयान नहीं दिया। बीआरओ पर वो बातें कर रहे हैं, नॉर्थ टेक सिंपोजियम की वो बात कर रहे हैं। इसके अलावा अब देखते हैं कि उनका अपना रक्षा मंत्रालय क्या कह रहा है, यानी कि उनका जो आधिकारिक हैंडल है, इसमें भी आप देख सकते हैं यहां पर एक भी शब्द जो हमारे तीन सैनिक शहीद हुए हैं उसका जिक्र नहीं किया हुआ है। नियोमा एयरफील्ड गेम चेंजर, तमाम बातें यहां पर रक्षा मंत्री कर रहे हैं, मगर एक शब्द हमारे सैनिकों की शहादत पर नहीं है। चलिए, अमित शाह इंजीनियर्स डे पर बधाई दे रहे हैं, विश्वेश्वरैया को अपने बातें कह रहे हैं, सनातन संस्कृति पर प्रधानमंत्री के बयान का उन्होंने जिक्र किया, उसे रीट्वीट कर रहे हैं। आप देख सकते हैं अमित शाह प्रधानमंत्री के तमाम बयानों को रीट्वीट कर रहे हैं, मगर मजाल है दोस्तों, हमारे जो तीन सैनिक शहीद हुए हैं उस पर एक शब्द, एक शब्द अमित शाह नहीं कह रहे हैं।
आपने abhisar sharma को सुना और इतना तो समझ ही पाए हैं, क्योंकि हमारे देश के defence minister, prime minister, home minister क्यों नहीं बोल पाते हैं? क्योंकि उन लोगों ने 2016 में बोला था terrorism बंद हो जाएगा और 23 करोड़ बेवकूफ़ जनता भी यही बिलीव करता था। बट आज 23 करोड़ जनता समझ नहीं पा रहे हैं पीएम क्यों चुप है, क्यों जी ट्वेंटी का फूल बरसा रहे थे अपने ऊपर अपने ही पार्टी कर्मी के द्वारा, क्यों नहीं कश्मीर जा पाए? क्योंकि सच को सामना ये लोग कोई नहीं करना चाहते। हमारे देश में ऐसा मौत और भी होगा, फ्यूचर में भी होगा। कहाँ कहाँ हमारे देश के पीएम जाएंगे अपना बर्बादी, माने देश का बर्बादी के कारण, क्योंकि बर्बादी वो खुद के हाथ से बुला बुला के बुला बुला के ला रहे हैं। क्योंकि एक बृजभूषण के पास खड़ा होना है, वर्ल्ड रेसलिंग फेडरेशन से इंडिया रेसलिंग फेडरेशन का नाम हट गया, अभी इंडिया से कोई अगर कुश्ती लड़ने जाएगा उसको इंडिविजुअल नाम से जाना पड़ेगा। तो वोट देने के पहले ये याद रखिएगा। तो हमने कहा टेररिस्ट लोग बनते हैं 70% गरीब होने के कारण, बट 30% टेररिस्ट बनते हैं आइडियोलॉजी के कारण। ये लोग रास्ते में घूमते रहते हैं। टेररिस्ट का मतलब ये नहीं है कि वो सिर्फ ए के फोर्टी सेवन लेके घूम रहा है, वो अपना दिमाग लेके घूम रहा है, वो पेन लेके घूम रहा है। कल देखिएगा आपके चाय के दुकान में कोई आपसे बकवास कर रहा होगा, हिंदू मुस्लिम एक कभी हो ही नहीं सकते हैं। हिंदू मुस्लिम 800 साल से एक ही हैं, बट आपको कोई गधा समझा रहा होगा और अगर आप भी गधे हैं तो आप भी ये समझ रहे होंगे, एब्जॉर्ब कर रहे होंगे, हिंदू मुस्लिम एक साथ नहीं रह सकता। ज़्यादा मुस्लिम लोगों ने इस देश के लिए प्राण दिया है।
वो पाकिस्तान नहीं जाना चाहते थे, तभी हमारे देश में इतने मुस्लिम पॉपुलेशन है, because they love India. इसलिए रेड फोर्ट के ऊपर अभी भी प्राइम मिनिस्टर को जाके ये बोलना पड़ता है, देश को एड्रेस करना पड़ता है। और कितने सारे भूल करने के कारण आज हमारा देश मणिपुर जल रहा है। इसको लेकर प्राइम मिनिस्टर फिर से चुप मोड में आ गए हैं, साइलेंट मोड में आ गए हैं, जो इतना मन का बात करते हैं कि वो समझ ही नहीं पा रहे क्या बोले। देश का बर्बादी का कारण एक देश का गवर्नमेंट ही होता है। नागरिक सिर्फ यह काम कर सकता है, वो development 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 development, वो जो मंत्र पढ़ते हैं ना मोती लेकर हाथ में, तो वो मंत्र नया मंत्र कर लीजिए, डेवलपमेंट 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 डेवलपमेंट, तब जाकर हमारे देश में चेंज आएगा। हर महीना आपको डेवलपमेंट करना है। एक डेवलपमेंट के बाद हम लोग भी कर देते हैं, क्योंकि हम लोग समाधान बेस्ड न्यूज़ चैनल है, डेवलपमेंट का ही बात करते हैं। महीने में एक दिन आप कोई भी कॉम्प्लेक्स में रहते हैं, पुराना खबर का कागज़, खाता बुक जमा कीजिए या चंदा दीजिए, जो आपने वेस्ट जमा किया इसको बेच दीजिए, इसको सोशल फंड ऑफ इंडिया कह रहे हैं हम लोग। इसका 20% फॉर डेवलपमेंट, जितना भी बैंकिंग सिस्टम खुलेगा व्हाट्सएप के माध्यम से हमसे जुड़ेगा, सबको लेकर ईयर एंड में जाकर हम लोग मीटिंग करके कोई इंडस्ट्री खोलेंगे, कोई इंडियन इंडस्ट्रियलिस्ट के साथ। 20% पे you tubers, ताकि हमारे देश में जितने भी फ्रीलांस you tubers हैं जिनको पैसा नहीं मिलता है, वो लोग देश हित में जैसा काम कर रहे हैं करते रहे, प्लस उनको महीना मिलता रहे। और 60% पैसा हमारे देश के हर घर को सोलराइज करना, हर फार्मर को ऋण मुक्त करना, उनके साथ एग्रीमेंट करके हर चीज़ का प्राइस कमा देना, ताकि हमारा देश का गवर्नमेंट हमारे देश के नागरिक को देखकर वही काम करे जो नागरिक करेगा। तब प्राइम मिनिस्टर हर चीफ मिनिस्टर ऑफ इंडिया के साथ बैठकर 5% of the fund, welfare fund of India करेंगे, जो हर सोशल संगठन, जो एनजीओ उन लोग के माध्यम से देश के लोगों के पास पहुंचेगा। और सीएए कोई हमारे देश का एजेंडा नहीं हो सकता। हमारे देश का एजेंडा होगा जो वर्ल्ड सिटीजन्स कैसे ठीक रहें, तभी जाके हमारा देश ग्रेट होगा, अमेरिका ग्रेट होगा, जर्मनी ग्रेट होगा, फ्रांस ग्रेट होगा, पाकिस्तान ग्रेट होगा, बांग्लादेश ग्रेट होगा, पैराग्वे ग्रेट होगा, वियतनाम ग्रेट होगा, बर्मा ग्रेट होगा, श्रीलंका ग्रेट होगा। सभी को ऊपर उठाने का नाम एक गर्वित डेमोक्रेसी हो सकता है, एक गर्वित कम्युनिज्म हो सकता है, एक गर्वित सोशलिज्म हो सकता है। किसी को उतार कर पीछे फेंक कर उसका बस ज़िंदगी बर्बाद कर कर कभी डेमोक्रेसी स्ट्राइव नहीं कर सकता। हर आदमी के पास खड़े होने का नाम ही डेमोक्रेसी होगा। हर आदमी के पास खड़े होने का चैनल का बात ही वो चैनल होगा जो देश हित में काम कर रहा होगा। अभी भी हमारे देश का चैनल ये समझ ही नहीं पाया कि देश को जोड़ना उसका असली काम है, जिसको डिवाइड करना नहीं। आज के लिए बस इतना ही। हम Naresh Jain on behalf of Bhabna Mukh and all those people who are doing good work for the nation. Thank you very much.